नमस्कार दोस्तों, welcome back. बात करेंगे क्रिप्टो मार्केट से जुड़ी कुछ बड़ी अपडेट्स की और इंडिया से कुछ बड़ी न्यूज़ निकल कर आ रही है, जहां पर RBI के जो गवर्नर है उन्होंने क्रिप्टो को लेकर और सीबीडीसी को लेकर क्या कुछ स्टेटमेंट दिया हुआ है वो आप यहां पर देख सकते हैं। जो वीडियो है वो हमने आपको टेलीग्राम पर भी शेयर किया हुआ है, अगर आप ट्विटर पर फॉलो करते हैं तो वहां पर भी आपको जो अपडेट्स है वो मिल जाएगी। अगर हम सीबीडीसी की बात करें, सीबीडीसी को लेकर क्या स्टेटमेंट दिया हुआ है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। CBDC is the currency of the future, more and more central bank will embrace CBDC. जहां पर इनका यही कहना है कि सीबीडीसी आने वाले टाइम में आप देखेंगे जो फ्यूचर की करेंसी है वो होने वाली है। उसी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा सेंट्रल बैंक यहाँ पर आएगी जो सीबीडीसी का यूज़ करते हुए नजर आएगी। और यहाँ पर कॉम्पिटिशन को लेकर क्या कहना है, मतलब अगर आप यहाँ पर देखें एक सवाल किया गया था कि क्या यहाँ पर प्राइवेट क्रिप्टो यहाँ पर कंपटीशन हो सकता है सीबीडीसी का, तो उसको लेकर ये जवाब दिया हुआ है कि यहाँ पर प्राइवेट क्रिप्टो का कोई भी कंपटीशन यहाँ पर सीबीडीसी के साथ नहीं है, मतलब जो यूज केस है कहीं ना कहीं वो अलग है और हमारा कोई कंपटीशन यहाँ पर नहीं है। इसके अलावा यहाँ पर प्राइवेट क्रिप्टो को लेकर क्या कुछ स्टेटमेंट दिए हुए हैं, तो प्राइवेट क्रिप्टो को लेकर यही कहा गया है, जो सबसे बड़ा यहाँ पर पहले से ही इनकी जो पोजीशन थी वो इन्होंने क्लियर कर दी है कि private crypto should be ban और इसे यहाँ पर प्रोहिबिटेड करना चाहिए, जो पहले से ही यहाँ पर बयान इनका है। अगर आप देखेंगे लास्ट कुछ ईयर से लगातार यहाँ पर ये स्टेटमेंट दे रहे हैं कि प्राइवेट क्रिप्टो को बैन कर देना चाहिए, लेकिन अभी भी आपने देखा था यहाँ पर लोकसभा में भी ये सवाल उठाए गए थे कि क्या क्रिप्टो रेगुलेट हो रहा है या फिर रेगुलेशन नहीं है तो फिर क्या हो रहा है, तो उसको लेकर वहां पर यही स्टेटमेंट दिया गया है कि क्रिप्टो को रेगुलेट करने के लिए भी या फिर इसे बैन करने के लिए भी इंटरनेशनल कोलेब्रेशन होना चाहिए। जब तक सारी कंट्रीज यहाँ पर साथ में आकर काम नहीं करेगी, जहां पर क्रिप्टो अभी के समय में है, तब तक यहाँ पर कोई डिसीजन क्रिप्टो को लेकर नहीं लिया जा सकता। मतलब अगर हम बैन करने के सवाल की बात करें तो बैन भी नहीं किया जा सकता, साथ ही रेगुलेशन को लेकर भी हमें इंतजार करना पड़ेगा ताकि यहाँ पर कंट्री साथ में आए और वर्क करे। Crypto have huge inherited risk and we have been pointing it out. यहाँ पर क्रिप्टो को लेकर काफी सारी ऐसी नेगेटिव बातें हैं जो इनके द्वारा कही गई है, मतलब रिस्क की अगर हम बात करें उसको यहाँ पर इन्होंने शो भी किया हुआ है। और उसके साथ ही लास्ट वन ईयर में क्रिप्टो में जो डेवलपमेंट देखने को मिल रहे हैं, एफटीएक्स का जो कोलेप्स हुआ है उसको भी यहाँ पर इन्होंने फोकस किया हुआ और उनका ये कहना है कि इतना होने के बाद मुझे और कुछ कहने की जरूरत नहीं है। जो हमारा क्रिप्टो को लेकर यहाँ पर पोजीशन है, जो स्टैंड है वो अभी क्लियर है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं जिस प्रकार से यहाँ पर एक्टिविटीज हो रही है, कहीं ना कहीं क्रिप्टो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा नुकसान देने वाला है आने वाले टाइम में, इस वजह से इसे यहाँ पर बैन करना चाहिए। If crypto is allowed to regulate and grow, please mark my words for the next financial crisis will come from private crypto. और इन्होंने ये भी कहा हुआ है कि अगर क्रिप्टो को रेगुलेट करते हैं, क्रिप्टो ग्रो होगा आने वाले टाइम में, अगर ग्रो करता हुआ नजर आएगा तो यहाँ पर मेरे वर्ड्स को आप मार्क कर लीजिए कि नेक्स्ट फाइनेंशियल क्राइसिस जो होगा वो प्राइवेट क्रिप्टो से ही निकल कर आएगा। ये यहाँ पर इनका स्टेटमेंट है। वैसे लगातार पहले भी आपने देखा था सेंट्रल बैंक इतना ज़्यादा सपोर्टिव नहीं है, अगर हम इंडिया की बात करें, वर्ल्ड वाइड भी अगर आप देखें, काफ़ी सारी ऐसी कंट्रीज है जहां पर सेंट्रल बैंक सपोर्ट में नहीं है और उनके जो गवर्नर है वो पूरे तरीके से यहाँ पर अपोजिट ही नजर आएंगे और वैसा ही यहाँ पर देखने को मिल रहा है। इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पर कुछ और क्वेश्चंस की जो लोकसभा में उठाए गए थे नाइनटीन्थ ऑफ दिसंबर को, जिनके जवाब भी आप देख सकते हैं। करेंट स्टेटस पूछा गया था क्रिप्टो करेंसी बिल को लेकर कि कब वो आ सकता है, क्योंकि अभी भी वहां पर वो ड्यू है, तो क्या वो विंटर सीजन के 2021 में आने वाला था, अब आ सकता है। तो यहाँ पर इनका यही कहना है इसके लिए इंटरनेशनल कोलेबोरेशन होना जरूरी है।
कि इस
जब तक यहाँ पर इंटरनेशनली जो कंट्रीज है वो साथ में मिलकर काम नहीं करती, क्रिप्टो को लेकर जो बिल है वो पास नहीं हो सकता। जैसा कि अभी आप देख रहे हैं टैक्स अप्लाई किया जा रहा है, टीडीएस भी कट रहा है, लेकिन अभी तक क्रिप्टो जो है वो रेगुलेट नहीं हो रहा है इंडिया में, मतलब लीगल अभी तक नहीं हुआ है। इसके साथ ही यहाँ पर इन्होंने एक सवाल ये भी किया हुआ था कि जो वीडी है, वर्चुअल डिजिटल एसेट्स है, और जो क्रिप्टो करेंसीज है, एनएफटीज है, डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशंस है, ये किस में आ रही है, मतलब कौन सी मिनिस्ट्री, कौन सा डिपार्टमेंट यहाँ पर इस पर काम करेगा। तो इसको भी इन्होंने क्लियर किया हुआ है कि जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है वो ही यहाँ पर जितना भी इकोसिस्टम है क्रिप्टो का या फिर एनएफटी का हो या डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशंस का हो, उन पर यहाँ ये वर्क करेगी। इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पर वजीरेक्स को लेकर जो अपडेट है वो आप देख सकते हैं। इंडिया की जो ट्रेडिंग एक्टिविटी है, वजीरेक्स का जो प्लेटफॉर्म है उसने यहाँ पर यह बताया हुआ है कि इंडिया में किस प्रकार से अभी कौन कौन से टोकन्स ऐसे हैं जहां पर जो लोग हैं वो ज़्यादातर ट्रेड करते हुए नजर आ रहे हैं। अगर हम टॉप टोकन्स की लिस्ट बात करें वजीरेक्स के ऊपर आप देख सकते हैं BTC, USDT, Shiba Inu, WazirX, ETH, TRX, Doge, ये ऐसे कुछ कॉइन्स है जिनमें यहाँ पर ज़्यादा ट्रेडिंग देखने को मिल रही है। ये स्पेशली जो यहाँ पर डेटा निकल कर आया हुआ है ये वजीरेक्स की तरफ से आया हुआ, मतलब इनके प्लेटफॉर्म पर आप देख सकते हैं इस प्रकार के जो टोकन्स है वो अभी टॉप पर देखने को मिलेंगे। अगर वुमेन एज ग्रुप की बात करें 41 से लगाकर 60 and above transacted more than men in same age group, मतलब अगर हम मेन से कंपेयर करें वुमेन का तो इस एज ग्रुप में यहाँ पर वुमेन आगे नजर आ रही है। इसके अलावा 26 लगाकर 40 का जो एज ग्रुप है उसमें आप देख सकते हैं जो टोटल ट्रेडिंग वॉल्यूम है उसका 46% जो हिस्सा है वो यहाँ पर महिलाओं का देखने को मिल रहा है। मतलब ट्रेडिंग आप देख सकते हैं महिलाओं के द्वारा भी यहाँ पर काफी ज्यादा की जा रही है। तो दोस्तों अगर हम यहाँ पर इंडिया की बात करें, इंडिया की तरफ से अभी क्रिप्टो को ना तो बैन किया जाएगा ना तो रेगुलेट किया जाएगा, जिस प्रकार से अभी चल रहा है वही चलता हुआ नजर आएगा। और अगर हम टीडीएस की बात करें या फिर टैक्स की बात करें तो उसको कम करने के लिए भी यहाँ पर अभी तक कोई स्टेटमेंट नहीं आया हुआ है, मतलब वो भी यहाँ पर जिस प्रकार से अभी लग रहा है वो लगता हुआ नजर आएगा। और यहाँ पर RBI के जो गवर्नर है उन्होंने अपनी पोजीशन को यहाँ पर क्लियर कर दिया है कि उनका यही कहना है, आने वाले टाइम में भी वो यही कहेंगे कि क्रिप्टो को यहाँ पर बैन करना चाहिए। आपके क्या थॉट्स है वो आप यहाँ पर कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। उसके साथ ही आप ट्विटर का भी यूज करें ताकि यहाँ पर यहाँ पर जो गवर्नमेंट है उसे भी मेंशन किया जाए कि क्रिप्टो को यहाँ पर बैन नहीं करना चाहिए, RBI के गवर्नर को भी मेंशन करना चाहिए, क्योंकि अगर हम बात करें फ्यूचर की, काफी सारी कंट्रीज है जिनके यहाँ पर आपने डिसीजन देखे होंगे जो क्रिप्टो के सपोर्ट में, इंडिया में क्रिप्टो को लेकर इतना ज्यादा सपोर्टिव माहौल नहीं बना हुआ है। तो अगर आप क्रिप्टो का यूज करते हैं तो कहीं ना कहीं आपको यहाँ पर सपोर्ट जरूर करना चाहिए। और कोई भी अपडेट पाने के लिए दोस्तों चैनल से जुड़ जाएं, साथ ही टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लें। Thank you.